Hello Libra, welcome to Guruma Hindi Tarot. और ये रीडिंग है इस बारे में कि APKE EX APKE BARE ME कैसा फील करते हैं NO CONTACT SITUATION में। तो इस रीडिंग में मैं ये देखने की कोशिश करूँगी कि APKE EX के मन में क्या चल रहा है, वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, कौन सी बातें उन्हें आपके बारे में याद आती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं LIBRA। Messages for LIBRA. Excuse me. Six of Scepters, Eight of Scepters, Daughter of Scepters, Ten of Knives, and Four of Grails. Okay. So Aries, Daughter of Scepter के साथ लगता है कि आपके और इस पर्सन के बीच जो कुछ भी चल रहा है उससे आपकी अट्रैक्शन में कोई कमी नहीं आई है। मतलब जिस तरीके से ये पर्सन आपको देखता है वो अभी भी नहीं बदला। मे बी ये पर्सन इस रिलेशनशिप से सिर्फ इसलिए दूर गया है क्योंकि वो आपको बुरा फील करवाना चाहते हैं या आपसे कोई बात मनवाना चाहे। हो सकता है ये पर्सन आपको कुछ कन्विंस करने की कोशिश कर रहा हो किसी बात पे। हो सकता है ये पर्सन किसी बात को लेके अपसेट हो, आपसे चेंजेस चाह रहा हो, या फिर सिंपली, um, किसी ऑब्स्टेकल की वजह से जिसको ये हैंडल नहीं कर पा रहे थे, जो चैलेंज इन्हें लग रहा था कि ये हैंडल नहीं कर सकते, उसकी वजह से हो सकता है ये पर्सन आपसे दूर गए हो। हो कुछ भी सकता है LIBRA, ये आपकी सिचुएशन पे डिपेंड करता है। बट एक चीज़ जो मैं आपको बहुत क्लियरली बता सकती हूँ कि आपका ये एक्स आपसे अभी भी बहुत अट्रैक्टेड फील करता है। स्पेशली अगर मैं बात करूँ फिजिकल अपीयरेंस की, लुक्स की, तो ये पर्सन उस लुक्स को, उस फिजिकल अपीयरेंस को बहुत ज़्यादा याद करता है। ओके, सो पता नहीं कि कितने लोगों से रीडिंग रेजोनेट कर रही है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि ये कनेक्शन ज़्यादा लस्ट पे बेस्ड था बजाय इमोशंस के। नाउ प्लीज़ मुझे गलत मत समझिएगा, मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि इस पर्सन के कोई इमोशंस ही नहीं थे आपके लिए एंड वो रिलेशनशिप में सिर्फ इसलिए थे क्योंकि आप उन्हें दिखने में अच्छे लगते थे और, अ, उन्हें लगता था कि उन्होंने कुछ अचीव कर लिया है। इस पर्सन को हमेशा से ये लगता था कि आप ये डॉटर ऑफ सेप्टर्स हैं, आप कॉन्फिडेंट हैं, आप फियर्स हैं, आप अपने लिए स्टैंड कर सकते हैं और आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ले सकते हैं।
मतलब आप एक डिपेंडेबल पर्सन हैं, एक ऐसे पार्टनर है जिसको वो हमेशा पाना चाहते थे, but at the same time शायद इस पर्सन की एक्सपेक्टेशन LIBRA आपसे बढ़ती ही गई। ओके, इस पर्सन को लगा कि वो आपको पुश कर सकते हैं और फोर ऑफ ग्रेल्स के साथ ये पर्सन आपकी एनर्जी ड्रेन कर रहा था। ये पर्सन इमोशनली, um, आपसे कनेक्ट होने की कोशिश कर रहा था ताकि आप उन्हें, um, और ज़्यादा फ्रीडम दें या स्पेस दें, और सबसे बड़ी बात कि आप अपने लाइफ में वो चेंजेस लाए जो वो चाहते हैं। बट इस पर्सन को ये रियलाइज हो गया LIBRA कि आप हैं ये डॉटर ऑफ सेप्टर्स, आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि आपको कहाँ रुकना चाहिए, कहाँ चीज़ें गड़बड़ है, आपका इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है और आपके इस एक्स को लगता है कि उन्होंने बेवजह ही आपको किसी रीज़न से इग्नोर किया या आपको जिम्मेदार ठहराया, ये ब्रेकअप कर लिया। इस पर्सन को लग रहा है कि ये डॉटर ऑफ सेप्टर्स अब उन्हें दोबारा मिलने से रही। ये डॉटर ऑफ सेप्टर्स काफ़ी कॉन्फिडेंट है और काफ़ी वाइज भी, तो वो अब अपने लिए कुछ नया चुन रही है। एट ऑफ सेप्टर्स के साथ इस पर्सन को ऐसा लगता है LIBRA जैसे कि आप मूव ऑन कर रहे हैं। इस पर्सन को ये सोचकर भी बहुत बुरा लगता है कि आप मूव ऑन कर जाएँगे, कल को वो किसी को आपके साथ देखेंगे और ये आइडिया भी उन्हें बहुत बुरा लगता है। इनफैक्ट इस पर्सन की ओवर थिंकिंग स्टार्ट हो चुकी है। इस पर्सन को लगता है कि शायद आपके लाइफ में कोई नया आ गया है LIBRA, तभी तो आप उनसे इतनी दूरी बनाने में कामयाब हो रहे हैं। ज़रूर किसी ने आपके दर्द को कम कर दिया, आपको इस टेन ऑफ नाइफ्स वाली सिचुएशन में से निकाल लिया, आपको ज़रूर कोई ऐसा मिल गया है जो आपको काफ़ी प्यार दे रहा है और तभी आपको उनकी कमी महसूस नहीं हो रही। इस पर्सन को लगता है कि आप मूव ऑन कर रहे हैं बिकॉज आप इस डॉटर ऑफ सेप्टर्स की तरह नजर आ रहे हैं। ये पर्सन आपको देख के सोच रहा है कि आप कॉन्फिडेंट हैं, आप गॉर्जियस हैं, आप खुद का ख्याल रख रहे हैं। इसका मतलब आप उन्हें मिस नहीं करते और आप डिप्रेस्ड भी नहीं हैं। और ये बात इस पर्सन को बहुत परेशान कर रही है। शुरुआत में टेन ऑफ नाइफ से आप डी, आप डील कर रहे थे, आप, अम, इस पेन को महसूस कर रहे थे और अब सिचुएशन ये है कि ये पर्सन इस टेन ऑफ नाइफ से डील कर रहा है। इस पर्सन को लगता है कि अब सब कुछ उनके कंट्रोल से बाहर हो गया है। फोर ऑफ ग्रेल्स के साथ उन्हें लगता है कि अब आप उनकी एनर्जी ड्रेन कर रहे हैं, आप उनसे कुछ ऐसा ले रहे हैं जो वो आपको देना नहीं चाहते, या यूँ कहे कि आप उनसे उनका स्पेस ले रहे हैं, उनका टाइम ले रहे हैं, ना होते हुए भी उनके साथ। आप हमेशा उनके मन में हैं, उनके दिमाग में हैं, वो आपके बारे में सोचना बंद नहीं कर पा रहे LIBRA, और ये उनके लिए बहुत पेनफुल है।
सिक्स ऑफ सेप्टर्स के साथ LIBRA, इस पर्सन को लगता है जैसे कि ये कोई कंपटीशन है मूव ऑन करने का, ओके? और इस मूव ऑन करने के कंपटीशन में आप जीत चुके हैं और आपने उन्हें एक तरीके से हरा दिया है और अब उन्हें लग रहा है कि वो करे तो क्या करे, खुद को कैसे संभालें। ये पर्सन आपके बारे में सोचना बंद नहीं कर पा रहा। दूसरी तरफ ये पर्सन ये भी नहीं समझ पा रहा कि वो वापस कैसे आए। अगर आते हैं तो क्या ये डॉटर ऑफ सेप्टर्स उन पे कभी ट्रस्ट करेगी? क्या वो कभी उन्हें कोई मौका देगी? ये सारी बातें उनके दिमाग में चल रही है। हालाँकि ये एक जनरल रीडिंग है, ये सबसे रेजोनेट नहीं करेगी। एनर्जी रिवर्स हो सकती है अगर आप क्रॉस वॉचर हैं। इसके अलावा अगर आप पिछले वीक की रीडिंग या ईयरली रीडिंग देखना चाहें 2024 के फर्स्ट क्वार्टर की, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हमेशा की तरह। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। LIBRA, Eight of Skulls, the Chariot, Four of Skulls, the Sun, and Three of Skulls. Okay, तो अब जो है यहाँ पे द चैरियट, ये चैरियट इस पर्सन को बार-बार आपकी तरफ जाने को मजबूर कर रहा है, बिकॉज इस पर्सन को लगता है कि उन्हें आपको संभालने की ज़रूरत है। क्योंकि द चैरियट के बाद अगर आप देखें फोर ऑफ स्कल्स का कार्ड, काफ़ी इंटरेस्टिंग ये स्टोरी मुझे लग रही है। ऐसा लगता है जैसे आपके एक्स को लगता है कि उन्हें जाके आपको किसी से छीन लेना चाहिए, दुनिया से अलग कर देना चाहिए, लाइक वो आपको कहीं छुपा ले ताकि आप, अ, किसी और में इंटरेस्ट ना ले या कोई और आपके पास आने की कोशिश ना करें। ये पर्सन सोच रहा है कि उन्हें आपको रोकने की ज़रूरत है। ये पर्सन अभी भी ऐसा फील करता है जैसे कि आप उनके लिए ही बने हैं, उन्हीं को बिलोंग करते हैं। तो काफ़ी पॉजेसिव टाइप का ये पर्सन होता जा रहा है। उन्हें लग रहा है कि उन्हें अब हालातों को अपने कंट्रोल में लेने की ज़रूरत है। द सन के कार्ड के साथ आप देख ही रहे हैं कि ये कितना इंटेंस कनेक्शन है। ये पर्सन मिस कर रहा है आपकी प्रेजेंस को। ये पर्सन आपको एम्ब्रेस करना चाहता है, आपको हग करना चाहता है। ये पर्सन किसी दूसरी दुनिया में है, ओके? ये पर्सन अपनी फैंटेसीज में जी रहा है और उन्हें लगता है कि, um, अभी भी इस रिलेशनशिप में सब कुछ बाकी है। एट ऑफ स्कल्स के साथ इस पर्सन को ये भी लगता है जैसे कि वो अभी भी किसी तरीके का मैजिक कर सकते हैं आप पे। उनके अंदर अभी भी वो बात है जिससे आप उनकी तरफ खींचे चले आएँगे या उन पे ट्रस्ट करेंगे। ऑफ कोर्स थ्री ऑफ स्कल्स के साथ इस पर्सन को पता है कि आप दोनों के बीच जो कुछ भी था उसे बर्बाद करने में उन्हीं का हाथ है, उन्होंने ही इस सिचुएशन को क्रिएट किया। हालाँकि ये पर्सन अब चाहता है कि वो इसे ठीक करें। ओके, इस नेट को जो कि आधा छूट गया था, ये रिलेशनशिप जो बीच में ही रुक गया था, उसे अब ये पूरा करना चाहते हैं। इस स्टोरी को दोबारा से लिखने का इनका मन है। हालांकि अभी तो मैं ये नहीं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन आपको अप्रोच कर रहा है, मे बी बिकॉज उनके पास अभी भी क्लैरिटी नहीं है, जैसा कि मैंने कहा कि क्या करना चाहिए क्या नहीं, अभी ये सोच रहे हैं। बट द चैरियट पे ये पर्सन आ चुका है, ऑलरेडी जानता है कि उन्हें कुछ तो करना होगा, आपको रोकना होगा मूव ऑन करने से, या कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं ये। चलिए देखते हैं आपके लिए ओरेकल मैसेज क्या है LIBRA। Odin, psychic insight. Your third eye is open. See truth for what it is. Follow your intuition. Odin आपसे कह रहे हैं कि ट्रुथ आप जानते हैं, आपकी मन की आंखें आपको सब बता रही है, यानी आपका इंट्यूशन। तो अपने इंट्यूशन को फॉलो कीजिए और, अ, अकॉर्डिंगली एक्ट कीजिए। जो आपका इंट्यूशन कहता है आप उसके अकॉर्डिंग ही आगे बढ़िए। तो ये है रीडिंग इस वीक की। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। सॉरी, इस बारे में कि APKE EX, um, क्या मिस करते हैं आपके बारे में। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching. Till next video, bye.